पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अभी अभी Bihar की राजनीति से एक बड़ी खबर आ रही है। ये बड़ी खबर इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है कि इस खेल के तहत जो सीट शेयरिंग का समझौता किया जा रहा था और जिस तरह से बातें चल रही थी उसमें एक नया ट्विस्ट आया है, एक नया मोड़ आया है, पूरा का पूरा माहौल ही बदल गया है। आपको बता दें कि सीट शेयरिंग को लेकर के और प्रथम चरण के चुनाव को लेकर के, द्वितीय चरण के चुनाव को लेकर के या जो भी जो तय किए गए हैं सात चरण में चुनाव होने के, जिसमें Bihar भी सातों चरणों में अपने अपने उम्मीदवार उतारेगा और सातों चरणों में अलग अलग तरह से सीट शेयरिंग के समझौते को लेकर के चर्चाएं चल रही थी। आपको बता दें कि इसी बीच में जो खबरें हमारे पास आ रही है उसमें सीट शेयरिंग समझौता के पहले ही सब कुछ सामने खुला हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि कल तक ये बातें कही जा रही थी कि कांग्रेस के साथ साथ महागठबंधन के भीतर यानी इंडिया गठबंधन के भीतर सीट शेयरिंग का समझौता चल रहा है। इसके साथ साथ हमने आपको ये भी बताया था कि राष्ट्रीय और राज्य कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई थी। राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से लालू प्रसाद को अधिकृत किया गया था कि वो सीट शेयरिंग के समझौता के साथ साथ सिंबल का भी आवंटन करें। इन सारी बातों को लेकर के अब जो हमारे पास सूचना आ रही है उसमें एक बड़ा पेंच नजर आ रहा है। पेंच ये है कि सीट शेयरिंग के समझौता से पहले ही लालू प्रसाद ने अपने लोगों के बीच सभी के सभी सीटें बांट दी है। महागठबंधन में सीट बंटवारा से पहले ही लालू यादव, तेजस्वी यादव ने राष्ट्रीय जनता दल, दल के प्रत्याशियों को सिंबल भी आवंटित कर दिया गया है। ऐसे में Bihar कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने पटना स्थित राबड़ी आवास में पहुंचकर लालू यादव से मुलाकात की। यह मुलाकात लगभग आधे घंटे तक चली। अखिलेश ने कहा कि दो से तीन दिन के अंदर में सब कुछ क्लियर हो जाएगा, लेकिन यह मामला ही दूसरा नजर आ रहा है। आपको बता दें कि 2024 के लिए महागठबंधन सीट शेयरिंग का फॉर्मूला अब तक फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन Bihar प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश सिंह को यह पता भी नहीं है और सीट शेयरिंग का समझौता से पहले लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव ने अपने उम्मीदवारों को सीटें आवंटित कर दी। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के मीडिया से बातचीत करते हुए अखिलेश सिंह ने कहा था कि सीट शेयरिंग को लेकर सब हो जाएगा, चिंता मत कीजिए, सब हो जाएगा, कोई समस्या नहीं है। मेरी लालू यादव से मुलाकात होती रहती है, कौन सी नई बात है। लेकिन उनके इस बयान के बाद बिना सीट बंटवारे के लालू प्रसाद ने सिंबल का आवंटन कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव के लिए लालू यादव ने अपनी पहली लिस्ट में चार उम्मीदवारों को सिंबल दे दिया है। आपको पता है कि ये चार सीटें पहले चरण में होनी है, जिसमें 19 अप्रैल को इन सीटों पे मतदान होगा। औरंगाबाद, गया, नवादा और जमुई, इन चारों सीटों के लिए राष्ट्रीय जनता दल ने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। जैसा कि लग रहा था कि जमुई में और गया में इस बार प्रतिनिधित्व मिल सकता है, या औरंगाबाद में भी ऐसा लग रहा था कि जमुई और औरंगाबाद में कांग्रेस को जगह मिलेगा, लेकिन लालू प्रसाद ने इसको खारिज करते हुए गया में अपने जो पूर्व मंत्री रहे हैं कुमार सरजीत, उन्हें मौका दिया है। तो औरंगाबाद सीट से जदयू से अभी अभी आए अभय कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं जमुई की सीट की बात करें तो जिनकी चर्चा चल रही थी अर्चना रविदास, उनको सिंबल दिया गया है, जबकि इस सीट पर बहुत ही मजबूत उम्मीदवार कांग्रेस ने बहुत लंबे समय से खड़ा कर रखा था, जिसके लिए काफ़ी फील्डिंग भी तेज कर दी गई थी। वहीं आपको बता दें कि सिंबल आवंटित करने के बाद नवादा लोकसभा सीट से भी नाम साफ हो गया है और कहा जा रहा है कि यहाँ से श्रवण कुशवाहा को सिंबल मिल सकता है। वहीं आपको बता दें कि लालू प्रसाद ने इन सभी सीटों पर सिंबल आवंटित करने के बाद अब तक जो सिर्फ एकमात्र जो है वो नवादा सीट पर थोड़ा सा पेच फंसा हुआ है। कहीं कहा जा रहा है कि विनोद यादव को राजवल्लभ परिवार के सदस्य हैं, उन्हें सिंबल दिया जाएगा। कल इसको लेकर के हंगामा भी हुआ था और लोगों ने समर्थन में राजवल्लभ यादव के परिवार से किसी को उम्मीदवार बनाने की बात कही थी। लेकिन इन सारी बातों के साथ साथ जो अब नज़र आ रहा है उसमें साफ लग रहा है कि कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के बीच जो सीट शेयरिंग का समझौता था वो कहीं ना कहीं पेंच फंस गया है और इन चार में से एक भी सीट नहीं दिखा करके लाल झंडी दिखा दिया है लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव ने। अब देखना दिलचस्प होगा कि कांग्रेस क्या करती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि जिस तरह से पशुपति कुमार पारस को एनडीए में से बाहर होना पड़ा था और वो अपने सिंबल पे अब चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं और अब तक घोषणा नहीं किए हैं, तो क्या कांग्रेस भी अलग से कोई गठजोड़ बनाएगी? जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।